बोलो श्री सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। आशक नाम अल्लाह का तो लिख्या इब्तदाए, इशक न पाए और कहूँ बिना एक खुदाए, बिना एक खुदाए। पड़े तब पावे इशक को जब खुले मायने मगज, इशक बिना करे बंदगी कहे हम टालत है करज, कहे हम टालत है कर्ज। पड़े तब पावे इशक को। अक्षरातीत धाम धनी श्रीराज जी की असीम अनुकंपा के द्वारा तारतम सागर दिव्य वाणी अंतर्गत परिक्रमा ग्रंथ के ऊपर हम विचार करते आ रहे हैं। तो परिक्रमा ग्रंथ में अब तक ये उनचालीसवें प्रकरण का सात नंबर चौपाई के भाव तक को चर्चा किया गया। अभी के इस कक्षा सत्र में आठवीं नंबर चौपाई से हम प्रारंभ करने जा रहे हैं। तो यह उनचालीसवें प्रकरण में महामती प्राणनाथ जी प्रेम का अंग अथवा प्रेम का स्वरूप जाहिर कर रहे हैं, वर्णन कर रहे हैं। और ये सात नंबर चौपाई तक के भाव को अगर सार रूप में देखें तो कहा कि ये प्रेम जो इश्क मैं सुंदर साथ के समक्ष जाहिर करके बताने जा रहा हूँ, जो मूल परमधाम मूल मिलावा का यह प्रेम है, यह प्रेम ही अक्षरातीत धाम धनी का अंग है। इसलिए धनी के बिना कहीं भी इसका दर्शन संभव नहीं है। धनी के ही अंग स्वरूप ब्रह्मात्माओं के द्वारा इस खेल के बीच में प्रेम को जाहिर किया, नहीं तो ये दुनिया के बीच में प्रेम कहीं पर भी नहीं था।
चौदह लोक ब्रह्मांड के जीव त्रिदेव को ही परमेश्वर मान करके पूजते हैं, परंतु शुकदेव वेदव्यास जी ने भागवत में ये कहा है कि वो त्रिदेव के पास भी प्रेम नहीं है। तो परम धाम की ब्रह्म प्रियाएं ब्रज गोपी के रूप में ये खेल के बीच में आए, उनके द्वारा ही यह धरती में प्रेम का प्रकट हुआ अथवा जाहिर हुआ। और जागनी के ब्रह्मांड में जो ब्रह्म सृष्टि के रूप में आए हैं तो ब्रह्म सृष्टि के पास ही प्रेम है। वास्तव में यह प्रेम का स्वरूप परमात्मा ही है। इसलिए परमात्मा ने अथवा कुरान के शब्द से कहे तो खुदा ने फुरमान ग्रंथ में अपना नाम आशिक रखा है। परंतु कुरान को पढ़ने वालों ने वो और किसी के ऊपर घटाया, वो अपने ही प्रियतम परमात्मा अथवा परमात्मा स्वरूप के मैं आत्मा स्वरूप अंग स्वरूप हूँ, ये न जान पाने के कारण वो प्रेम को अथवा इश्क को प्राप्त नहीं कर सका, दर्शन नहीं कर सका। महामती प्राणनाथ जी कहते हैं वो परमात्मा स्वरूप खुदा का स्वरूप ही इश्क का स्वरूप प्रेम का स्वरूप होने से उनके अलावा बाकी कहीं भी प्रेम का दर्शन हो ही नहीं सकता। तो ये सारा भाव ये सात नंबर चौपाई तक में बताए। अब आठ नंबर चौपाई से हम प्रारंभ कर रहे हैं, तो इसको देखें। पढ़े तब पावे इसक को, जब खुले मायने मगज, इश्क बिना करे बंदगी, कहे हम टालत है करज। पढ़े, ये पढ़े लिखे लोग हैं ना, पढ़े मतलब कुरान को पढ़ने वाले। यहाँ छः नंबर सात नंबर में कुरान का प्रसंग चल रहा है, इसलिए कुरान को पढ़ने वाले, और साथ में ये भी जोड़ना चाहिए वेद शास्त्रों को पढ़ने वाले भी। तब पावे इश्क को, मतलब ये लोग तब इश्क को प्राप्त कर सकता जब खुले मायने मगज, मगज मायने वो वेद के अथवा कतीब के, वेद पढ़ने वाले के लिए वेद का और कतीब पढ़ने वाले के लिए कतीब का मगज मायने गुह्य अर्थ अगर खुले होते तो इश्क को प्राप्त भी कर लेता। तो इसका अर्थ क्या हुआ, इन लोगों को स्वयं जिस ग्रंथ को पढ़ रहे हैं उस ग्रंथ के उन शब्दों के गूढ़ रहस्य ही समझ में नहीं आया, अर्थ ही खुलासा नहीं हुआ। तो जब शब्द का अर्थ ही समझ में नहीं आया, वास्तविकता को जान ही नहीं पाए, तो फिर वो खुदा का स्वरूप, परमात्मा का स्वरूप, वो इसको को कैसे प्राप्त कर सकता। इसीलिए ये पढ़े लिखे लोग जो है ना, वेद कथे पढ़ने वाले, इन लोगों ने बंदगी भी किया, परंतु वो बंदगी कैसा है? इशक बिना का बंदगी है। जब शास्त्र के मगज मायने गूढ़ रहस्य को ही समझ नहीं सका, तो परमात्मा के विषय में, खुदा के विषय में कुछ जान ही नहीं सका। तो समझे बिना, जाने बिना का पूजा, प्रार्थना, बंदगी, ये सब क्या है? इशक बिना का बंदगी हुआ ना। तो स्वरूप का पहचान हो तब वो बंदगी में, वो प्रार्थना में, वो पूजा में इश्क हो, भाव हो। तो कहा इश्क बिना करे बंदगी, इश्क के बिना का ही बंदगी हुआ। इसका मतलब बंदगी तो किया, परमात्मा की पूजा प्रार्थना वंदना किया, लेकिन इश्क नहीं है। इश्क न होने का कारण क्या है? पहचान नहीं हुआ। पहचान न होने का कारण क्या है? शास्त्र में बताया हुआ शब्द का अर्थ स्पष्ट ही नहीं हुआ, इसीलिए इनका बंदगी, पूजा, प्रार्थना सब क्या हुआ? सिर्फ एक फर्ज उतारना। इसलिए सीधा कहते हैं, कही हम टालत है कर्ज, कर्ज चुका रहे हैं हम। टालत मतलब क्या? चुकाना, ऐसा कहते हैं सीधा। परमात्मा की पूजा प्रार्थना क्यों कर रहे हैं? तो हाँ, अब थोड़ा पूजा प्रार्थना करना पड़ता है, ऐसे बोलते हैं। और कितने लोगों का तो वो घर में कुल देवता करके होता है ना, कुल देवता मतलब क्या? अब कुल परंपरा से मानते हुए आया, दादाजी ने भी माना था, पिताजी ने भी माना, पूजा प्रार्थना किया था, तो हमें भी करना चाहिए। अब क्यों कर रहे हैं, किस भाव से कर रहे हैं, वो कोई मतलब नहीं है, बस कर्ज उतार रहे हैं ऐसा। अब उसको भी कुछ न होने से तो कुछ तो कर रहे हैं, इतना तो मानना चाहिए, फिर भी वो भावयुक्त नहीं है। आगे चलते हैं। मगज न पाया मायना, दुनी पड़े कतेव वेद, प्रेम दुनी में तो कहे जो पावत नाही भेद।
देखिए, ये लोग दुनिया में ही प्रेम है करके ऐसा मानते हैं ना, तो ऐसा क्यों मानते हैं? इसीलिए मानते हैं, मगज न पाया मायना। मायना मतलब वेद कतेबों की मगज मायना, गूढ़ रहस्य न पाया, प्राप्त नहीं हुआ। तो शुरू का मगज शब्द और ये पहला चरण का अंतिम मायना शब्द को जोड़िए, तो क्या होगा? मगजा मायना, गुह्य रहस्य मय अर्थ न पाया, जान नहीं सका। किसने? दुनी पढ़े वेद कतेब। दुनिया वाले जिसने वेद कतेब पढ़ा, पढ़ने वालों ने बहुत पढ़ा, लेकिन वो गूढ़ रहस्य जान नहीं पाया। तो जब शास्त्र की वो मगज मायने गुह्य रहस्य जान नहीं पाया तो क्या कहते हैं? प्रेम दुनी में तो कहे। प्रेम तो दुनिया के बीच में ही है करके दुनिया में प्रेम के विषय में जो कहते हैं ना, तो प्राणनाथ जी कहते हैं ऐसा क्यों कहते हैं ये लोग? जो पावत नहीं भेद, इसकी भेद मतलब रहस्य को जान नहीं सका, इसीलिए ये लोग ऐसा मानते हैं, ऐसा कहते हैं कि दुनिया में ही प्रेम है करके। तो प्राणनाथ जी क्या कहते हैं? पहले ही कहा के आए ना, प्रेम ना त्रिगुण पास। जब त्रिगुण के पास में ही प्रेम नहीं है तो फिर दुनिया के बीच में प्रेम कहाँ से होगा? तो पहले ही कहा, दूसरे नंबर चौपाई में देखिए, प्रेम नाम दुनिया में ने ब्रह्म सृष्टि ल्याए इत। यहाँ तो ब्रह्म सृष्टि उन्हें लाया है, लेकिन ये भेद कते पड़े हुए लोग क्या समझते हैं? दुनिया में ही प्रेम है करके मानते हैं। हम्म, ऐसा क्यों कहा? क्योंकि वेद कतेबों की गुह्य रहस्यमय शब्द का अर्थ समझ नहीं पाया, इसलिए ये ऐसी उल्टी पुल्टी बातें कर रहे हैं, भ्रम में है। अब देखिए दस नंबर चौपाई, कई बार हम इसके ऊपर चर्चा करते रहे। पहला प्रकरण इश्क का प्रकरण का प्रसंग में भी ये जोड़ते रहे, तो ये चौपाई सामने में आ गया। अब ये कहिए अच्छा यहाँ है ये चौपाई करके, तो चौपाई को उच्चारण करे। प्रेम ब्रह्म दो एक है, सो दो दुनी में नाही, पड़े दो बतावे दुनी में, जो समझत ना शास्त्रों माही। क्या कहा? प्रेम ब्रह्म दो एक है, प्रेम और ब्रह्म दोनों एक ही है, चाहे प्रेम कहो चाहे ब्रह्म कहो, वो अलग है ही नहीं, वो दो चीज है ही नहीं।
प्रेम ही ब्रह्म है और ब्रह्म ही प्रेम है। सो दो दुनी में नाही, सो दो वह दोनों। अब है तो एक ही, फिर भी वो कहने के लिए तो शब्द दो ही प्रयोग करना पड़ रहा है ना, इसीलिए सो दो शब्द प्रयोग किया यहाँ, प्रेम और ब्रह्म है तो दोनों एक, लेकिन परिचय देने के लिए अब दो शब्द से बताया जाता है, इसलिए सो वह दो, प्रेम और ब्रह्म दोनों, दुनिया में नहीं, दुनिया में नहीं है। तो दुनिया में नहीं है तो फिर ये वेद कथे पढ़ने वाले लोग तो ब्रह्म भी प्रेम भी दुनिया में ही है कर, करके कहते हैं, ऐसा क्यों हुआ? तो देखिए, पढ़े, ये पढ़े वाले लोग, क्या पढ़े वाले लोग? वेद कतेब पढ़ने वाले लोग, दो बतावे दुनिया में, फिर दोनों दुनिया में ही बताते हैं। क्या दोनों? प्रेम भी ब्रह्म भी दुनिया में ही है करके बताते हैं। ऐसा क्यों हुआ? जो समझत ना शास्त्रों माही, ऐसा इसीलिए हुआ कि शास्त्रों की गूढ़ रहस्य को समझते नहीं ये लोग, इसीलिए ये लोग भ्रमवश ऐसा बोल रहे हैं कि प्रेम भी दुनिया में ही है और ब्रह्म भी दुनिया में ही है करके। अगर दुनिया में ही ब्रह्म होते अथवा दुनिया में ही प्रेम होते तो फिर ब्रह्म बैठने वाले वतन, ब्रह्म वतन, वो नाश होना चाहिए या अखंड होना चाहिए? अगर दुनिया में ही परमात्मा है करके कहते हो तो ये दुनिया का नाश क्यों बताते हो फिर? श्रीमद् भागवत में ही चार प्रकार का प्रलय स्पष्ट रूप में बताया कि नहीं बताया? नित्य प्रलय, नैमित्तिक प्रलय, प्राकृतिक प्रलय, आत्यंतिक महाप्रलय। तो ये जब दुनिया में ही परमात्मा हो तो फिर ये दुनिया का नाश क्यों होता है? ये आश्चर्य की बात है। तो ये दुनिया तो मायावी उत्पत्ति हुआ है, स्वप्निक है, क्षणिक है। तो फिर क्षणभंगुर जो ये संसार है, दुनिया है, इसके अंदर ब्रह्म कैसे हो सकता है? तो फिर पढ़े लिखे लोग दुनिया के अंदर ही ब्रह्म को मान बैठे हैं। सूर्य पृथ्वी के अंदर ही है या सूर्य अपने लोक में रह करके पृथ्वी को अपने प्रकाश के द्वारा प्रकाशित करते हैं? अगर हम ऐसा कहें सारा पृथ्वी सूर्य के प्रकाश से ही प्रकाशित हो रहा है, इसीलिए सूर्य पृथ्वी के अंदर ही है, ऐसा कहेंगे तो क्या होगा? जिस तरह से पृथ्वी के अंदर सूर्य नहीं है, सूर्य अपने लोक में है। अपने लोक में रहते हुए सूर्य अपनी किरण के द्वारा, प्रकाश के द्वारा ये पृथ्वी को प्रकाशित कर रहा है। इसी तरह से महामती प्राणनाथ जी ये तारतम्य के द्वारा बता रहे हैं, हे ज्ञानी जनों, ज्ञानी जनों मतलब ज्ञानी मानना पड़ेगा, क्या करेंगे, वेद पढ़ा है, कतेब पढ़ा है, तो ये दुनिया के अंदर ही परमात्मा नहीं है, परमात्मा तो अपने धाम में है, जिस तरह से सूर्य अपने लोक में है। तो परमात्मा की सत्ता के द्वारा, परमात्मा के हुक्म के द्वारा ये दुनिया, ये सृष्टि चल रहा है। जिस तरह से सूर्य अपने लोक में रह करके अपने प्रकाश के द्वारा पृथ्वी को प्रकाशित कर रहा है, इसी तरह से परमात्मा अपने धाम में है, जो ये दुनिया से, ये सृष्टि से, ये जगत से परे हैं, और वो अपनी सत्ता के द्वारा, अपनी हुक्म के द्वारा ये सृष्टि को संचालन कर रहे हैं। तो कई लोगों ने ये संसार में ही, जगत में ही ब्रह्म व्यापक माना। प्राणनाथ जी कहते हैं ये दुनिया में ब्रह्म व्यापक नहीं है, यहाँ ब्रह्म सत्ता व्यापक है। या में ब्रह्म सत्ता न होती तो अदखिन न रहे कोई। अगर यहाँ ब्रह्म सत्ता के द्वारा ये जगत नहीं टिका होता तो ये क्षण भर भी, आधा क्षण भर भी ये संसार टिकता नहीं था। ये है। लेकिन लोग दुनिया में ही ब्रह्म और प्रेम दोनों बता रहे हैं। तो यहाँ सवाल यही है, अगर दुनिया में ही प्रेम अथवा ब्रह्म दोनों होते तो फिर ये दुनिया नाशवंत है करके प्रलय वाली विषय क्यों आया? तो शास्त्र के गूढ़ रहस्य न समझने के कारण ये हुआ। अगर शास्त्र के गूढ़ रहस्य समझे होते तो ये दुनिया तो प्रलय काल में नाश होगा ऐसा बताया है। और यहीं पर अगर प्रसंग जोड़ दूं आपको बीतक के द्वारा ही, तो बीतक में आया है ना, गोवर्धन भाई और श्री मेहराज ठाकुर दोनों भाई, परमधाम के गुणवंती भाई और इंद्रावती भाई, दो नाते की बात करके आए ना बीतक में। सदगुरु के चर्चा में जाते थे तो बीच में एक दिन श्यामल दास जी ने कुछ उल्टी सीधी बातें कर दिए। इतना कहा तो आप बीतक के द्वारा समझते ही है। तो फिर बाद में दोनों भाई, अब दोनों भाई कहने से तीनों भाई है लेकिन दो पक्ष के बीच में थोड़ा झगड़ा जैसा भी हुआ।
फिर अब शाम को पिताजी आकर के, अब पिताजी है, सांत्वना देना है, संभाल के रखना है, तो दोनों भाई को क्या कहा, तुम लोगों को सत्संग में नहीं जाने के लिए नहीं कहा, जाओ, लेकिन तुम लोग जिसको गुरु मानते हो, सदगुरु मानते हो, उनके भी तो गुरु श्याम जी के मंदिर में कांजी भट्ट जी बैठे हुए हैं, तो क्यों वो शिष्य को गुरु मान बैठे हो? उनके भी गुरु है तो सीधा वहाँ जा कर के सत्संग सुनो, उनको गुरु बनाओ। तो दोनों भाई ने क्या शर्त रखा, ठीक है जाएँगे, हम कुछ प्रश्न पूछेंगे, प्रश्न का अगर जवाब दिए, हमें अगर संतुष्ट कर सके तो फिर उनको ही गुरु मानेंगे। जा करके क्या क्या प्रश्न पूछा, भट्ट जी गुण कितने हैं, तत्व कितने हैं, लोक कितने हैं और प्रलय कितने हैं, ये चार प्रश्न है ना। तो भट्ट जी ने क्या कहा, तीन गुण से चौथा गुण नहीं, चौदह लोक से पंद्रह लोक नहीं, पाँच तत्व से छठा तत्व नहीं, चार प्रलय से पांचवा प्रलय नहीं, यही चार प्रलय के अंदर ही तीन गुण, पाँच तत्व, चौदह लोक सब नाश हो जाएगा। ये कहा। अब प्रश्न क्या पूछा गया, भट्ट जी आपने कहा तीन गुण, पाँच तत्व और चौदह लोक से कुछ नहीं है, ये सब प्रलय काल में नाश होगा, तो फिर उस समय में परमात्मा का स्थान कहाँ है, परमात्मा कहाँ रहते हैं? क्योंकि तीन गुण से चौथा गुण नहीं, तीन गुण का नाश, पाँच तत्व से छठा तत्व नहीं, पाँच तत्व का नाश, चौदह लोक से पंद्रहवां लोक को नहीं, चौदह लोक नाश, तो जो है वो सब नाश, जो नहीं है वो तो है ही नहीं, तो परमात्मा का स्थान कहाँ है? तब भट्ट जी की शुद्ध बुद्ध गई। बीतक में है कि नहीं? कहने का मतलब ये दुनिया, ये जगत जो तीन गुण, पाँच तत्व और चौदह लोक ब्रह्मांड का रूप है, ये चार प्रकार के प्रलय के अंदर नाश होगा। तो उस समय में फिर दुनिया के बीच में अगर ब्रह्म होते तो ब्रह्म भी नाश होना चाहिए। फिर अगर ब्रह्म नाश नहीं होता तो उस समय में ब्रह्म रहने का स्थान होना चाहिए। फिर वो स्थान तीन गुण के अंदर ही है या चौथा गुण है, पाँच तत्व के अंदर है या छठवां तत्व है, चौदह लोक के अंदर है या पंद्रहवां लोक है? समझ में आई बात? तो इसीलिए कहने में और होने में बहुत अंतर है। इसलिए यहाँ प्राणनाथ जी कह रहे हैं, पढ़े साधारण लोगों की बात नहीं कर रहे हैं, पढ़े लिखे लोग ऐसे भ्रम में पड़े हुए हैं। आश्चर्य की बात तो यह है, नहीं पढ़े होते तो फिर चलो बेचारे पढ़े नहीं है, समझ नहीं है कह सकते हैं। वेद पढ़े हैं, कते पढ़े हैं, कंठस्थ है, लेकिन ब्रह्म तत्व के विषय में इसीलिए कहा, आदित्य चतुरो वेदान सर्वशास्त्रण्यनेकस ब्रह्म तत्व न जानाति दर्वी पाकरसम यथा। चार वेद को कंठस्थ किया है, परंतु ब्रह्म तत्व को नहीं जानता है। वो स्थिति तो ऐसा ही हुआ, दर्वी पाकरसम यथा, जैसे पाक खीर में डुबाया हुआ वो स्पून चम्मच खीर के अंदर ही डूबा हुआ है, लेकिन वो स्वाद का अनुभव करेगा। खीर के अंदर डूबा हुआ वो चम्मच स्पून होते हैं ना, वो स्वाद का, खीर का स्वाद ऐसा है करके उसको पता चलेगा। ऐसे ही शास्त्रों को तो कंठस्थ कर रखा है, वेद को, कतेब को, लेकिन ब्रह्म तत्व का तो कुछ रस है ही नहीं। सामने वाला को उपदेश देने के लिए, दुनिया वालों के बीच में ज्ञानी कहलाने के लिए तो भरमार है, लेकिन अपने अंदर वो ब्रह्म तत्व की लज्जत के विषय में बात करे तो फिर इसीलिए कहा ना, वाणी जो अद्वैत की सो कहावे शब्दातीत। जितना कहा सारा द्वैत, द्वैत उड़े कछु ना रहे, और जो रहने वाला है वो अद्वैत शब्दातीत है। फिर हाथ में आया क्या? दुनिया की स्थिति। पढ़े दो बतावे दुनी में, ये पढ़े लिखे लोग दोनों, क्या क्या दोनों, प्रेम और ब्रह्म दोनों दुनिया में बताते हैं। ऐसा क्यों हुआ? जो समझता ना शास्त्रों माहे, शास्त्र के रहस्य को समझ नहीं पाते हैं, इसीलिए दुनिया में बताते हैं। अब इसके अंदर व्याख्या करने लगो तो आपको हरिद्वार की जो महामती प्राणनाथ जी की चार महीने तक का जो धर्म चर्चा है ना, वो सब यहाँ समझना पड़ेगा। सबने अपना अपना संप्रदाय का परिचय दिया ना, तो प्राणनाथ जी ध्यान से सुनते गए। सब चौदह लोक ब्रह्मांड के अंदर की बात कर रहे हैं, तीर्थ, क्षेत्र, धाम, मठ, मंत्र, जो कुछ भी है। प्राणनाथ जी एक ही प्रश्न पूछते हैं। हरिद्वार का बीतक तो पता है ना, एक ही प्रश्न पूछते हैं सबको। शास्त्र कहता है जगत का नाश, तब कहाँ जीव को वास? बस एक ही प्रश्न में प्राणनाथ जी अड़ी गए। आप लोगों ने जो कुछ भी कहा ये जगत के अंदर की कहा, परंतु शास्त्र कहता है जगत का नाश होगा तो उस समय में जीव का वास स्थान कहाँ है, अखंड स्थान कहाँ है? तो फिर तो सब नाजवा हो गए। किसी किसी ने बेहद की तरफ का कुछ शब्द भी प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन कुछ ही शब्द, ज्यादा तो कहीं संसार के ही है, उनको बोल दिया खिचड़ी बना दिया। सदगुरु के ज्ञान न होने से तुम्हें ये भेद अलग करने का विवेक नहीं है, इसीलिए कुछ नहीं जानते हो। हरिद्वार और अंतिम में महामती प्राणनाथ जी ने एक एक शास्त्र प्रमाण के साथ में जब अपने सिद्धांत का परिचय दिया तो फिर एक पूर्ण ब्रह्म परमात्मा, हद पार बेहद है, बेहद पार अक्षर, अक्षर पार वतन है, जिसके लिए वेद मंत्र ने ह्यक्षरात परतः पर, वो अक्षर से भी परे हैं करके संकेत किया था। वो अक्षरातीत परब्रह्म परमात्मा। श्रीमद् भगवद गीता ने उत्तम पुरुषस्त्वन्य परमात्मेति उदारित जो कहा था, ऐसे अनेकों शास्त्र प्रमाण के द्वारा जब महामती प्राणनाथ जी ने वो परब्रह्म परमात्मा स्वरूप को सबके समक्ष प्रकट करके समझाए बताए, तो सबको परमात्मा की पहचान हुई। तब सबको ये पता चला कि 28वें कलयुग के बीजाभिनंदन निष्कलंक अवतार स्वरूप महामती प्राणनाथ जी ही है। इसलिए प्राणनाथ जी की आरती उतारी गई, भय नैरे नवखंडो आरती। तो जब महामती प्राणनाथ जी के ज्ञान के द्वारा सामने वाला लोगों की हृदय प्रकाशित हुआ, उनको ये भेद पता चला कि अच्छा, अभी तक तो वही मैं पहले उदाहरण में बोल रहा था, पृथ्वी के अंदर ही सूर्य को मान बैठे थे, ऐसे ही जगत के अंदर ही परमात्मा को मान बैठे थे, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। परमात्मा अपने धाम में है और उनके हुक्म के द्वारा ये सृष्टि की रचना हुई है। ये सृष्टि क्षणभंगुर है। जैसे प्राणनाथ जी ने कहा ना, ये जादू वाला की कबूतर की तरह है और परमात्मा के हुक्म, परमात्मा की सत्ता के द्वारा ये जगत संचालित है। और अंततोगत्वा जब ये प्रलय काल में नाश होगा, तब आत्मा का मूल मुकाम, मूल स्थान, मूल घर दिव्य परम धाम है, जो ये स्वप्निक जगत से परे है। तो इस तरह से ये भेद बताए तो शास्त्र के रहस्य को खुलासा करके, और ये भेद जिसको समझ में आया तो उसको आया, नहीं आया तो अभी तक भी यही मान बैठे हैं, अभी तक भी यही मान बैठे हैं ना, दुनिया के बीच में ही परमात्मा है करके। परमात्मा है परंतु वो सत्ता रूप से है। पढ़े दो बतावे दुनिया में, जो समझत ना शास्त्रों माही। शास्त्रों की गूढ़ रहस्य न समझ पाने के कारण दुनिया के बीच में ही प्रेम और ब्रह्म दोनों को मानते हैं। आगे चलिए। तो न्यारा कह्या शब्द थे, प्रेम ना मीने त्रिगुण, कई कोट ब्रह्मांड न पाइए, प्रेम धाम धनी बिन। अब ये प्रेम के विषय में ग्यारह नंबर चौपाई में फिर बता रहे हैं। तो न्यारा कहा शब्द थे, इसलिए प्रेम को शब्द से न्यारा यानी कि अलग कहा है। क्यों कहा? अलग है इसलिए कहा। तो कल की कक्षा में भी मैं चौपाई जोड़ रहा था। चौदह लोक हिसाब में हिसाब निरंजन शून्य, न्यारा इसक हिसाब थे। ये इसक हिसाब से न्यारा है, अलग है, अथवा शब्द से न्यारा है। तो यहां देखिए शब्द, तो न्यारा कहा शब्द थे, इसीलिए प्रेम को शब्द से न्यारा कहा है। प्रेम ना मिने त्रिगुण, त्रिगुण के पास में प्रेम नहीं है। जब त्रिगुण के पास में ही नहीं है तो फिर चौदह लोक ब्रह्मांड के साधारण जीव के पास प्रेम होगा कहां से? कई कोट ब्रह्मांड न पाइए। अब एक ब्रह्मांड की बात छोड़ दीजिए, कई करोड़ों ब्रह्मांड में भी ढूंढिए इस प्रेम को, कहीं भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं। प्रेम धाम धनी बिना, धाम धनी एक स्वरूप के अलावा बाकी कहीं भी प्रेम प्राप्त कर ही नहीं सकते। धाम धनी बिना, धाम धनी के अलावा अन्यत्र चौदह लोक ब्रह्मांड, एक ब्रह्मांड नहीं करोड़ों ब्रह्मांड में खोजिए, प्रेम प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तो क्यों ऐसा? क्योंकि प्रेम ब्रह्म दो एक है। तो जिस तरह से करोड़ों ब्रह्मांड में खोजने से परमात्मा को ब्रह्मांड के अंदर प्राप्त नहीं कर सकते, ऐसे ही वो प्रेम को करोड़ों ब्रह्मांड में खोजिए, प्राप्त नहीं कर सकते। धाम धनी ही प्रेम का स्वरूप है, इसलिए उनके अलावा कहीं भी जाने से प्रेम का दर्शन नहीं कर सकते। प्रेम शब्दातीत तो कहा, जो हुआ ब्रह्म के घर, सो तो निराकार के पार के पार, सो इत दुनी पावे क्यों कर। देखिए, प्रेम शब्दातीत तो कहा, प्रेम को शब्दातीत इसीलिए कहा, जो हुआ ब्रह्म के घर। ये प्रेम तो ब्रह्म के घर में है ना। तो मैं इससे पूर्व कक्षा से ही बोलता आ रहा हूं, नल में पानी आ रहा है, परंतु इसका स्रोत केंद्र कहाँ है? ऐसे ही यहां दुनिया के बीच में ब्रह्म सृष्टि के द्वारा प्रेम जाहिर हुआ है, लेकिन इसका मूल स्रोत केंद्र कहाँ है? तो ये कहा, जो हुआ ब्रह्म के घर, ब्रह्म के घर में ही प्रेम है, इसलिए दुनिया के लिए प्रेम शब्दातीत हुआ। वो ब्रह्म का घर कहाँ है अथवा प्रेम का जो मूल स्थान कहाँ है? कहा सो तो निराकार के पार के पार। निराकार मतलब पंचमी क्षर समष्टि शून्य निराकार हद की भूमि के पार अक्षर, अब बेहद सहित का अक्षर एक बार में लीजिएगा, के पार अक्षरातीत परमधाम, वो ब्रह्म का घर, वो प्रेम का केंद्र बिंदु स्थान, सो इत दुनी पावे क्यों करा, वहां के वह अखंड प्रेम इत, ये नश्वर दुनिया के बीच में दुनिया वाले कैसे प्राप्त कर सकेंगे? इसलिए दुनिया वाले किसी को भी प्रेम प्राप्त हुआ ही नहीं है। कहाँ? निराकार के पार के पार, और ढूंढ रहे हैं कहाँ? यहां स्वप्निक जगत के बीच में, तो कहां से मिलेगा? हम्म, इसीलिए प्रेम दुनिया वालों को अथवा पढ़े लिखे वालों को भी प्राप्त नहीं हो सका। आगे चलते हैं, तेरह नंबर चौपाई को देखिए। प्रेम बताओ ब्रह्म सृष्टि का, पहले देखो धाम वर्णन, पीछे प्रेम बताओ ब्रह्म सृष्टि का, जो धाम धनी के तन। कहते हैं प्रेम बताओ ब्रह्म सृष्टि का। अब ब्रह्म सृष्टि के प्रेम मैं बताता हूं, लेकिन उससे पहले पहले देखो धाम वर्णन, पहले धाम का वर्णन को देखिए। तो ये प्रकरण से पहले जो प्रकरण आया था वो क्या था? धाम का वर्णन था ना। तो पहले पूरा पच्चीस पक्ष परम धाम की शोभा को, धाम के वर्णन को देखिए, उसके बाद ब्रह्म सृष्टियों का प्रेम ये बताने जा रहे हैं। तो कहते हैं पीछे प्रेम बताऊं ब्रह्म सृष्टि का, धाम का वर्णन देखने के बाद, समझने के बाद, पीछे मतलब बाद में प्रेम बताऊं ब्रह्म सृष्टि का, जो धाम धनी के तन, ये प्रेम कहो अथवा ब्रह्म सृष्टि कहो, ये तो धाम धनी का ही तन, मतलब धाम धनी के ही अंग है, तन अथवा अंग। जैसे ये पहला नंबर चौपाई के तीसरे चरण में क्या कहा था? प्रेम धनी को अंग है कहा था ना। तो ऐसे यहाँ पर कहा, यहाँ मतलब क्या, तेरह नंबर के चौथे चरण में जो धाम धनी के तन, ये तो धाम धनी का ही तन अथवा स्वरूप है अथवा अंग है। तन का अर्थ स्वरूप है ना, तो अंग माने ये तो धाम धनी का ही स्वरूप है। पहले ही कहा प्रेम ब्रह्म दो एक है।
अब यहाँ तक इस तरह से बताए। अब चौदह नंबर चौपाई के पहला चरण देखिए तो क्या है, क्यों न होए प्रेम इनको। ठीक, इतना ही देखिए। हाँ, अब चौदह नंबर चौपाई से शुरू हुआ ये, प्रत्येक चौपाई का पहला पहला चरण एक बार देखते जाइए कहाँ तक। ये प्रकरण में पूरा चौपाई कितना है? ये प्रकरण में पूरा चौपाई है चौरासी नंबर चौपाई है। चौरासी नंबर चौपाई तक में से ये चौदह नंबर चौपाई का पहला चरण में आया हुआ क्यों न होए प्रेम इनको, ये है ना, प्रत्येक चौपाई में देखते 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 चौरासी नंबर तो अंतिम चौपाई है, उससे ऊपर तिरासी नंबर चौपाई तक देखिए पहला चरण में क्या है, क्यों न होए प्रेम इनको। तो चार गुना में से एक गुना चौपाई का अर्थ तो ये एक चरण का अर्थ करने से हो ही गया। हम्म, तो देखिए अब क्यों न होए प्रेम इनको, इनको मतलब किनको? पहले ऊपर क्या बताया, प्रेम बताओ ब्रह्म सृष्टि का। हाँ, यहाँ जो ब्रह्म सृष्टि का कहा ना, इन्हीं को यहाँ नीचे इनको शब्द के द्वारा बताया। तो इसका अर्थ क्या हुआ, इन ब्रह्म सृष्टियों को अथवा ब्रह्म सृष्टियों में अथवा ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा। ठीक है, अब आगे मैं एक सूत्र बताता हूं, उसके हिसाब से आप अपने चिंतन में इसको जोड़ सकते हैं। प्रत्येक चौपाई के पहला चरण में क्यों न होए प्रेम इनको, क्यों न होए प्रेम इनको करके कहा है। तो प्रेम होने का कारण क्या है? इन ब्रह्म सृष्टियों में प्रेम होने का कारण क्या है? ये दूसरा चरण, तीसरा चरण और चौथा चरण में बताया है प्रत्येक चौपाई का। प्रत्येक चौपाई मतलब ये चौपाई नंबर चौदह से लेकर के तिरासी नंबर चौपाई तक, तो पहला चरण तो सब एक ही है। प्रत्येक चौपाई का दूसरा चरण, तीसरा चरण और चौथा चरण में क्या-क्या विषय प्राणनाथ जी ने वहां खुलासा किया है, ये सारा एक समझने के लिए एक लिस्ट तैयार करना चाहिए। और देखिए क्या-क्या विषय आया है, तो समग्र रूप में क्या होगा, वो सब मिलाकर के ये गुण अथवा ये कारण से ये ब्रह्म सृष्टि में प्रेम है, इस तरह से सिद्ध होगा। और एक एक चौपाई में तो मैं ये सब बोल नहीं पाऊंगा ना, चौपाई का शब्दार्थ भावार्थ लेके जाना होता है, इसलिए पहले ही मैं एक फ्रेम बता रहा हूं कि इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम होने में कारण क्या है। तो उसका कारण फिर भी बोल रहा हूं, चौदह नंबर चौपाई से लेकर के तिरासी नंबर चौपाई तक के तीनों चरण में, दूसरा, तीसरा और चौथा चरण में जो जो कारण बताया है, इन कारणों से ये ब्रह्म सृष्टि के अंदर प्रेम है।
ये आपको समझने के लिए और सहज सूत्र बताया, बाकी अब चौपाई से ही आगे बढ़ेंगे। क्यों न होए प्रेम इनको, इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? मतलब होगा, क्यों नहीं होगा का मतलब होगा है इस अर्थ में। तो क्यों है? तो कहते हैं जीना शिर नूर जमाल, जिसके सिर में नूर जमाल अक्षरातीत धनी है तो फिर इनके पास प्रेम नहीं होगा? तो होगा ऐसा, ठीक है। तो ये ब्रह्म सृष्टि के अंदर प्रेम होने में एक नंबर कारण क्या है? इनके सिर में अथवा इनके हृदय में नूर जमाल अक्षरातीत धनी है, इसीलिए ये प्रेम का स्वरूप है। कई कोट ब्रह्मांड न पाइए इनका और ही हाल। तो ये जो नूर जमाल है ना, जो नूर जमाल इन ब्रह्म सृष्टियों के सिर में अथवा हृदय में है, वो परमात्मा को, वो नूर जमाल अक्षरातीत को प्राप्त करने के लिए कई करोड़ों ब्रह्मांड वालों ने प्रयास किया, परंतु कई कोट ब्रह्मांड न पाइए। करोड़ों ब्रह्मांड वालों को किसी को भी परमात्मा नूर जमाल प्राप्त नहीं हो सका, इनका और ही हाल। तो इनका मतलब ये ब्रह्म सृष्टियों का तो और ही हाल है। और ही हाल मतलब क्या? जो चौदह लोक ब्रह्मांड वाला, करोड़ों ब्रह्मांड वाला को जो चीज प्राप्त नहीं हो सका, वो तो इनके शीर में मतलब हृदय में विराजते हैं। तो देखिए, तो चौदह लोक ब्रह्मांड वालों को कितना प्रयास करने पर भी जो परमात्मा नहीं मिले, एक बार उनका एक झलक भी नहीं मिले, वो परमात्मा ब्रह्म सृष्टि के शीर में अथवा हृदय में विराजमान है। वो तो अपने हृदय में लेकर के चलते हैं। तो फिर इनकी हाल तो दुनिया के हाल जैसे ही है, तो अलग नहीं है। इसलिए क्या कहा चौथे चरण में, इनका और ही हाल है, इनका तो और ही हाल है। बात सुंदरबाई की और है, और इनका और रवेश, गतमत इनकी और है, हम लिया उनका भेष। लो क्या क्या और चाहिए आपको? सुंदरबाई की तो बात ही कुछ और है। हम्म, और इंद्रावती कहते हैं ये और और वाले गति मति बात सब कुछ और वाले हैं ना, मैंने उन्हीं का भेष लिया हूं। तो इसका मतलब क्या है, इंद्रावती की भी गति मति भांति सब और है, तो ये ब्रह्म सृष्टि का तो और ही गति है। तो कहा इनका और ही हाल। पंद्रह नंबर, क्यों न होए प्रेम इनको, इन ब्रह्म सृष्टि के अंदर प्रेम क्यों नहीं होता है? अगर पूछिए क्यों होता है, बताइए कारण, कहेंगे धनी अक्षरातीत जिन शीर। देखिए ऊपर वाला शब्द में नूर जमाल शब्द आया कुरान के शब्द के हिसाब से, उसी को फिर वेद के शब्द से ही बता रहे, क्योंकि प्राणनाथ जी को तो दोनों पक्ष से आत्माओं को जगा करके दृढ़ कराना है ना, इसलिए ऊपर चौपाई में जो नूर जमाल शब्द प्रयोग किया उसी को इधर धनी अक्षरातीत जिन शिर, जिसके शिर में अक्षरातीत धनी है तो उनके पास क्यों प्रेम नहीं होगा? ब्रह्म सृष्टि बिना न पाइए, वो अक्षरातीत धनी को ब्रह्म सृष्टि के बिना कोई प्राप्त नहीं कर सकते। देखो कोट ब्रह्मांडों फिर फिर करोड़ों ब्रह्मांड फिर फिर करके घूम घूम करके देखिए, अगर ब्रह्म सृष्टि के बिना और किसी ने ये अक्षरातीत धनी को प्राप्त किया है करके अगर कोई बैठा हो तो आकर के मुझे कहिए, ये भ्रम में है वो, ये गलत, ये हो ही नहीं सकता। ब्रह्म सृष्टि के अलावा किसी को अक्षरातीत का दर्शन हो अथवा प्राप्ति हो। क्यों न होए प्रेम इनको, जाको धनी राखत रूख, धाम मंदिर मोहल में धनी देत सेज्या पर सुख। क्यों न होए प्रेम इनको, इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होता है? क्यों होता है? कारण क्या है? बताया, जाको धनी राखत रूख, जिन ब्रह्म सृष्टियों को धाम धनी प्रियतम श्रीराज जी महाराज ध्यान में रखते हैं, यहाँ रूख मतलब ध्यान अथवा अपनी नजर तले रखना, तो इनके अंदर एक प्रेम क्यों नहीं होगा? धाम मंदिर मोहल में, परम धाम के मोहल मंदिरों में धनी देत सेज्या पर सुख, प्रियतम धाम धनी इन आत्माओं को परम धाम में सेज्या का सुख देते हैं, आनंद देते हैं, तो फिर इन ब्रह्म सृष्टि के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको सुहागनिया बड़ भाग, क्यों कहो इन रूहन की जाए देत धनी सुहाग। इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों? सुहागनिया बड़ भाग, ये ब्रह्म सृष्टि ही, ये आत्मा ही सुहागनिया है, सुहागिन और बड़ भाग, बहुत भाग्यशाली, सौभाग्यशाली है ये। क्यों कहूँ इन रूहन की, इन रूहों के विषय में मैं क्या कहूँ? जाए देत धनी सुहाग, जाए मतलब जिन ब्रह्मात्माओं को देत देते हैं धनी प्रियतम धाम धनी श्रीराज जी स्वयं सुहाग मतलब आनंद। तो जिन आत्माओं को स्वयं अक्षरातीत धनी सुहाग देते हैं, आनंद देते हैं, तो फिर इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जाके घर यह धाम, श्याम श्यामा जी साथ में जाको इत विश्राम। इन ब्रह्म सृष्टियों के पास क्यों प्रेम नहीं होगा? जाके घर यह धाम, जिसका घर ही कहाँ है? ये परम धाम ही जिसका घर है, तो जिसका घर ही ये परम धाम है तो उनके अंदर प्रेम नहीं होगा? होगा।
श्याम श्यामा जी साथ में, राज्य महाराज श्यामा जी और सुंदर साथ सखियां सब साथ में, जाको इत विश्राम, जिसका इत ये घर में, ये अक्षरातीत घर में विश्राम होता है अथवा विश्राम स्थल है, तो फिर इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? ये तो प्रेम का ही स्वरूप है। क्यों ना होए प्रेम इनको, जो इन्हीं में रहे हिल मिल, सकल अंग सुख देत है धाम धनी के दिल। इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होता है? होता है। क्यों? जो इन्हीं में रहे हिल मिला, इन्हीं में, इन्हीं में, परम धाम में ही, धनी के प्रेम में ही हिलमिल रहते हैं, ओतप्रोत रहते हैं। हिलमिल मतलब उसमें ओतप्रोत रहना। सकल अंग सुख देत है, संपूर्ण अंग से, संपूर्ण अंग में सुख देते हैं। कौन? धनी अपने संपूर्ण अंग से आत्माओं के संपूर्ण अंग में सुख प्रदान करते हैं, देते हैं। सकल अंग सुख देत है धाम धनी के दिल। धाम धनी अपनी दिल से सुख देते हैं अथवा धाम धनी के दिल में रहने वाले और संपूर्ण प्रकार से सुख लेने वाली है ये ब्रह्मात्माएं, ब्रह्मप्रियाएं, तो इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? होगा। क्यों न होए प्रेम इनको, जो रहे इन मोहल मंदिर, दिल दे बिहार करत है, ले दिल धनी अंदर। इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो रहे इन मोहल मंदिर, जो ये परम धाम के मोहल मंदिरों में रहते हैं, दिल दे बिहार करत है, ये परम धाम के महल में, मंदिर में, 25 पक्ष परम धाम में दिल दे करके बिहार करत है, करते हैं। ले दिल धनी अंदर, अपने हृदय के अंदर धनी को ले करके परम धाम के सब तरफ विहार करते हैं, तो फिर इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जाके ये वस्त्र भूषण साजत है सबों अंगों धाम धनी कारण। इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा, जिसका वस्त्र आभूषण परम धाम का ही है। साजत है सबों अंगों, संपूर्ण अंग को सुंदर वस्त्र आभूषणों से सजाते हैं, श्रृंगार करते हैं। किसके लिए श्रृंगार करते हैं? धाम धनी कारण, धाम धनी के वास्ते ये सखियां संपूर्ण प्रकार के श्रृंगार से सुसज्जित होते हैं। तो फिर जो स्वयं धनी के लिए अपने आप को श्रृंगार में सजाते हैं, तो फिर इसके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? होगा।
क्यों न होए प्रेम इनको, जाके ये शोभा सिंगार, सबों अंगों सुख धनी को नीस दिन लेत समार। इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा, जो कि जाके ये शोभा श्रृंगार, जिसके ये परमधाम की ही शोभा है, श्रृंगार है। सबों अंगों सुख धनी के, इनके सब अंग अंग में धनी का सुख भरा हुआ है। निश दिन लेत समार, निश दिन रात दिन ये धनी का सुख समार समार करके लेते हैं, आनंद लेते हैं। क्यों न होए प्रेम इनको, जाको इन धनी सो विहार, निश दिन केल करत है सब अंगों सुखकार। इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होता है? जाको इन धनी सो विहार, जो धनी के साथ में परम धाम में विहार करते हैं। निशा दिन केल करत है, रात दिन धनी के साथ ही केल क्रीड़ा खेल करते हैं। सब अंगों सुखकार, इनके सब अंग अंग में सुख है, धनी के द्वारा आनंद प्राप्त होता है, तो फिर इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जो निरखत धाम धनी, रात दिन सुख लेत है सब अंगों आप अपनी। तो इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो निरखत धाम धनी, जिन ब्रह्म सृष्टि आत्माओं को धाम धनी अपनी प्रेम भरी नजर से निरखत मतलब देखते हैं, रात दिन सुख लेत है, धनी के द्वारा रात दिन सुख लेती है ये आत्माएं। सब अंगों आप अपनी, सब अपने अपने अंग से ये सुख लेती है, तो इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न हो ये प्रेम इनको, जो धनी की सेना लेत, नैनो नैन मिलाए के सामी इशारत देत। देखिए, इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो धनी की सेना लेत, सेना मतलब संकेत, इशारा। धामधनी अपने नयन के द्वारा शयन करते हैं ना, इशारा करते हैं ना, शयन करते हैं, तो ये सुख लेती है जो आत्मा। और नैनो नैन मिलाए के सामी इशारत देत, जब धनी इशारा देते हैं सखी के नयन के साथ में नयन मिला करके, तो फिर ऐसे ये धनी की कृपा पात्र ये आत्मा, इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जो धाम धनी अर्धांग अहिनिश अनुभव होत है, इन पियू की सेज सुरंग। इन ब्रह्म सृष्टियों के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा, जबकि ये धाम धनी अर्धांग, धाम धनी के अर्धांग है ये।
अहिनिश रात दिन अनुभव होता है, वो धनी के आनंदमय प्रेममय लीला को अनुभव करते हैं, अनुभव होता ही रहता है। इन पियो की सेज सुरंग, सुरंग आनंद भरी प्रेम भरी सेज का जो सुख अनुभव करते हैं, तो फिर इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जो इन मेले में बैठत, अरस परस रंग अहिनिश नए नए खेल करत। इन आत्माओं के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो इन मेले में बैठत, धामधनी के साथ परमधाम के मेला में बैठते हैं, बैठक में बैठते हैं। अरस परस रंग अहिनिश, अहिनिश मतलब रात दिन अरस परस होकर के रंग आनंद लेती है। नए नए खेल करत, धनी के साथ में नया नया प्रकार की खेल करते हैं, तो फिर इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जाको ये धनी स्वरूप, रात दिन सुख लेत है, जाके सब अंग अनूप। इन ब्रह्मात्माओं के हृदय के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जाको ये धनी स्वरूप, जिसका स्वरूप स्वामी मालिक आधार ही धाम धनी है, जो धनी के स्वरूप के साथ में मतलब धनी के साथ में लीला विहार करते हैं। रात दिन सुख लेता है, धनी के स्वरूप के साथ में मतलब धनी के साथ में ही रात दिन सुख लेती है। जाके सब अंग अनूप, जिसके अंग अंग में अनुपम सुख प्रेम भर जाता है, तो फिर इसके अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? अनुपम मतलब उपमा रहित अनुपम। क्यों न होए प्रेम इनको, जाको निश दिन यही रमन, सब अंगों आनंद होत है, मिलावे धनी इन। इन ब्रह्मात्माओं के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जाको निश दिन यही रमन, यही यही आनंद प्रेम में परमधाम में रमन करते हैं, मस्त होते हैं। सब अंगों आनंद होता है, सब अंग अंग में आनंद का संचार होता है। मिलावे धनी इत, धाम धनी यहाँ मिल करके मतलब मिलावे, सब आत्माओं को मिला करके बैठक बिठा करके धनी आनंद प्रदान करते हैं। इन सब के अंग अंग में आनंद का संचार होता है, तो फिर इन आत्माओं के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जो इन धनी की गलतान, निश दिन धनी खिलावत विध विध के देता मान। इन ब्रह्मात्माओं के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो इन धनी की गलतान, गलतान मतलब गलित गात हो जाना, धनी के प्रेम में ही गलित गात हो जाते हैं जब ये आत्माएं। निश दिन धनी खिलावत, प्रियतम धाम धनी स्वयं इन आत्माओं को अपने साथ में धनी खिलाते हैं। विध विध के देता मान, धाम धनी स्वयं प्रकार प्रकार से इन आत्माओं को मान देते हैं। तो आत्माओं का सम्मान करते हैं ना धनी स्वयं भी।
सम्मान के साथ में रखते हैं धनी। प्रेम है ना प्रेम, इसलिए प्रेम में बस सामने वाला को सुख देना, आनंद देना, सम्मान भाव ही रहता है। क्यों न होए प्रेम इनको, जो लेता धनी को सुख, आठों जाम सेवा मिने सदा खड़े सन्मुख। इन ब्रह्मात्माओं के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो लेत धनी को सुख, जो धनी के सुख को लेती है। आठों जाम सेवा मिने, आठों प्रहर धनी के सेवा में हाजिर होते हैं। सदा खड़े सन्मुख, धनी के सन्मुख में, सामान्य में सेवा के लिए खड़े होते हैं, तो इनके अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जाको इन साथ में रस रंग, निश दिन विहार करत है धाम धनी के संग। तो इन आत्माओं के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जाको इन साथ में रस रंग, ये सुंदर साथ के समूह के बीच में ही रस रंग, आनंद, प्रेम ओतप्रोत होता रहता है। निश दिन विहार करत है, निश दिन परम धाम में राजी श्यामा जी सखियां लीला विहार करते हैं, धाम धनी के संग, प्रियतम धाम धनी के संग में विहार करते हैं, तो इनके पास प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जो रहे इन साथ के माही, निश दिन आराम पियो का न्यारे निमख न होवे क्या ही। क्यों न होए प्रेम इनको, इनके अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो रहे इन साथ के माही, सुंदर साथ के समूह के बीच में रहते हैं ये। निश दिन आराम पियु का, निश दिन धामधनी के साथ ये आराम आनंदमय सुख लेते हैं। न्यारे निमख न होवे क्या ही, क्या ही मतलब कभी भी निमेष भर के लिए भी न्यारे नहीं होते हैं, तो फिर इनके अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जो धनी को लेवे माहे नैन, न्यारे निमख न करे निश दिन यही सुख चैन। इन आत्माओं के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो धनी को लेवे माहे नयन, धनी के नयन का सुख लेती है ये। धनी का दर्शन करते हैं, धनी इन आत्माओं के ऊपर नजर सिंचन करते हैं तो नयन का सुख मिलता है ना। न्यारे निमख न करे, धनी अपनी नजर से एक पल भर के लिए भी न्यारा नहीं करते हैं, दूर नहीं करते हैं। निश दिन यही सुख चैन, इन आत्माओं को निश दिन रात दिन यही सुख चैन मतलब मस्ती आनंद में ही डुबाए रखते हैं, तो फिर इनके अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा?
क्यों न होए प्रेम इनको, जो निरखे धनी के अंग, पलक ना पीछे फेरत आठों जाम उचरंग। ये ब्रह्मात्माओं के हृदय के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जो निरखे धनी के अंग, जो आत्माएँ धनी के अंग को निरखते हैं, देखते हैं, दर्शन करते ही रहते हैं, अंग अंग का दर्शन करते हैं। पलक ना पीछे फेरत, धनी के अंग दर्शन करते करते इतना तद्रुप होते हैं, उसी में डूब जाते हैं, एक पल भर भी धनी के अंग का दर्शन से पलक को पीछे नहीं फिराते हैं। आठों जाम उचरंग, जो आठों जाम आठ प्रहर ही उचरंग आनंद मस्ती में रहते हैं, तो फिर इनके अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? क्यों न होए प्रेम इनको, जाको या ही साथ में खेल, मंदिर या मोहलन में पीयूषों रमन रंग रेल। इन आत्माओं के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जाको या ही साथ में खेल, जो यही साथ ब्रह्मप्रियाओं के समूह के बीच में खेलते हैं, मंदिर या मोहलन में, मंदिर में हो या मोहलों में हो, पीयूषों रमन रंगरेल, पीयू के साथ में ही रमन करते हैं और रंग रेल मतलब आनंद मस्ती करते हैं, मतलब आनंद भरी लीला करते हैं। क्यों न होए प्रेम इनको, जाको मिलाप इन घर, बिहार करत अंग उचरंग, धनिषों बीद बीध कर। तो इन आत्माओं के हृदय के अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? जाको मिलाप इन घर, जिसका मिलाप ही, जिसका मिलने का स्थान अथवा रहने का स्थान, लीला विहार करने का स्थान ही ये घर है, अथवा जिस आत्माओं की मिलाप, मूल मिलाप का बैठक ही इस घर में है। यही घर के अंदर मिलाप, और मिलाप तो परम धाम में कई मिलाप है, और यहाँ खेल से अगर चिंतन करें तो मूल मिलाप का बैठक इसी घर में है ना। विहार करता अंग उचरंग, अंग में उचरंग आनंद मस्ती को भरते हुए परमधाम में धनी के साथ में विहार करते हैं। धनी सो विध विध कर, धनी के साथ में विध विध प्रकार प्रकार से विहार करते हैं, आनंद लेते हैं, तो फिर इनके अंदर प्रेम क्यों नहीं होगा? तो इस तरह से ये भाव तो आगे और विस्तार होकर के जा रहा है, लेकिन समय को देखते हुए हम ये सैंतीस नंबर चौपाई में अभी विश्राम करेंगे, फिर यही भाव का आगे विस्तार अगली कक्षा में चिंतन करेंगे अड़तीस नंबर चौपाई से। क्यों ना होए प्रेम इनको, जाको मिलाप इन घर, बिहार करत अंग उचरंग, धनी सो विध विध कार। धनी सो विध विध कार। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।